अगर आप comics gold में short term के लिए trading करते हो और नहीं जानते कहाँ पर bind करना चाहिए कहाँ पर selling करना चाहिए और क्या stop loss होना चाहिए और क्या target रहेगा तो इस video को last तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तो मैं आनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज तारीख है 19 अगस्त 2023 टाइम हो रहा है शाम के साधे चार और आज दिन है सैटेडे फ्रेंज हमने लास्ट वीडियो में बात की थी कॉमेक्स गोल्ड की जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी फ्रेंज आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो फ्रेंज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे फ्रेंज इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अकसर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हल्प हो सके फ्रेंज आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे क्योंकि आधाधूरा ज्यान बहुत हानिकारक हो सकता है आज बात करेंगे कॉमेक्स गोल्ड की जिसका कोंट्रेक्ट है कर्ट ट्रेडिंग प्राइस का कॉमेक्स गोल्ड जिसका कर्ट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 1889 रुपे के आस-पास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है एक हजार 1990 रुपे और इसका latest law post हुआ है 1885 रुपे fundamental view की बात की जाये तो घट्ती बढ़ती हुई ब्याजदरे और चाइना की और से demand और supply geopolitical tension और dollar index में उतार चड़ाव और news इन सारी बातों का असर, comics gold के उपर देखने को मिल सकता है important support की बात की जाये तो support यानि ऐसे levels जहां से price उपर की तरफ जा सकता है पहला support 1872 रुपीज दूसरा support 1856 रुपीज और तीसरा support 1834 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price इन support को तोड़के निचे की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही support बाद में resistance का का काम करेंगे important resistance की बात की जाये तो resistance यानि ऐसे levels जहां से price निचे की तरफ आ सकता है पहला resistance 1,901 रुपीज दूसरा resistance 1,920 रुपीज और तीसरा resistance 1,947 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price निचे को तोड़ के उपर की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही resistance बाद में support का का काम करेंगे very long term यानि मन्थली चार्ट पे train की बात की जाये तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाए दे रहा है लों टम यानि वीकली चार्ट पे train की बात की जाये तो ट्रेंड नेगिटिव दिखाए दे रहा है तो करना क्या चाहिए आईए देखते है इससे पहले प्रेंड आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारासा लाइप भी जरूर कर लेना प्रेंड जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहे प्रेंड अवोईट की स्ट्रेजी अपनाए फिलहल बाजार अभी नेगिटिव दिखाई दे रहा है कर्ट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवार्ड रेश्यो देखे तो रिस्क 17 रुपे और रिवार्ड 12 रुपे के हिसाब से रिस्क रिवार्ड रेश्यो दिखाई दे रहा है अगर आप bind करना चाहते हैं, तो bind level जो है, cut price, 1889 रुपे से 17 रुपे निचे यानी 1872 रुपे के आसपास bind करें, target रहेगा 1901 रुपया, अगर यह target अचीव होता है, तो second target रहेगा 1920 रुपे, और इसके लिए stop loss रहेगा 1867 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिन stop loss की trade करना बहुत हानिकारक हो सकता है, अगर आपने top level पे already buy किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 1872 रुपे के आसपास average करें, अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है, तो आप 1856 रुपे के आसपास 30% quantity average करें, friends averaging करने के लिए train का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और long term यानी weekly chart पर train की बात की जाए तो train, negative दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे, जो सेल है उनके लिए सलाह रहेगी, sale on right की strategy अपनाए, फिलहाल बजार अभी negative दिखाए दे रहा है, कर्ट प्राइस पर sale side का risk reward ratio देखे तो risk 12 रुपे का दिख रहा है और reward 17 के हिसाब से risk reward ratio दिखाई दे रहा है, अगर आप selling करना चाहते हैं, तो selling level जो है, कर्ट प्राइस 1889 रुपे से 12 रुपे उपर, यानी 1901 रुपया के आसपास selling करे, target रहेगा 1872 रुपे, अगर ये target अचीव होता है, तो second target रहेगा 1856 रुपे, और इसके लिए stop loss 1906 रुपे, और friends stop loss जरूर लगाए, बिन stop loss की trade करना बहुत हानिकारक हो सकता है, अगर आपने lower level पे already sale किया है, तो आपकी total quantity में से 30% quantity, 1901 रुपया के आसपास average करे, अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है, तो आप 1920 रुपे के आसपास 30% quantity average करे, जैसे की हमने पहले भी बताया, अबर agent करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है, और long term यानी weekly chart पर trend की बात की जाये तो ट्रेंड, negative, दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे, अभी के लिए overall trend negative रहेगा, sale on rise करके चले लेकिन streak stop loss के साथ, आने वाले दिनों में 1872 रुपे और 1856 रुपीज के target देखने को मिलेंगे, Friends अगर आप इन levels पर trade करना चाहते हो तो आपके financial expert की राय जरूर ले, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस financial market में सही और गलत की समझदारी जरूर रखे, और आपके profit and loss की जिम्मेदारी खुद ही ले, और अपना money management और risk reward ratio अच्छे, से maintain करे, अपनी trading में back testing या paper trading जरूर करे, उसके बाद ही trading करे, अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे, और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे, साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले, ताकि आने वाली वीडियो की latest update आपको लगातार मिलती रहे, धन्यवाद